हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे आप सभी को गरतन दीवस के हारदिक सुपकाम नाए आपको पता होगा कि हम गरतन दीवस क्यों मनाते हैं क्योंकि आज के दिन ही हमारा सभिदान लागू हुआ था इस सभिदान के लागू होने के बाद हमारे देश के नागरिकों को पूरी तरह से आजादी मिल गई आजादी आप लोग दे सकते हैं कैसे खेतों में खेतों में काम कर रहे हैं ये क्रिसी लोग हैं मेहनत कर रहे हैं ये बच्चे ये वैसे हमारी सिस्टर है आप लोग देख रहे हैं कितनी अच्छे से गोडाई कर रही हैं हम लोग आज 26 जनवरी कुछ नए अंदाज में मना रहे हैं खेतों में काम करके क्योंकि आज काम बहुत है हमारे खेतों में आप लोग देख सकते हैं कितना हम लोग ने आज गोडा तीन क्यारी है, तीनों आज ही हम लोग गोड़े हैं, काफी मेहनत किये इन लोग को देख के तो नहीं लग रहा है कि इन लोगों को आज आदे मिली है क्योंकि ये सुभा से ही लगे है, आज के दिन नहीं लागू हुआ है सायद किसी और दिन होगा जब होगा तब हम आप लोगों को बताएंगे वैसे हम आपको बता देते हैं यह खेत क्यों गोड़ा जा रहा है क्योंकि यहाँ प्याज लगेगा यह देखिए यह बेहन है अभी जादा बड़ी बड़ी नहीं है इसमें काफी छोटी भी है बस इतनी ही है सायद यह तीनों क्यारी मिनाय आये और कुछ भी बोदे पाला क्या धनिया क्योंकि बेहन इतना ही है अभी इसमें थोड़ी देर पहले खाट डाल के गए है यह देखिए वाइट वाइट दिख रहा होगा आपको अभी इसमें खेट बनने के बाद हम इसमें यही बेहन लगाएंगे यह देखिए यह काम करके ठक गई है इनके लिए पानी और दाना खेट में ही आ गया है वो देखिए वो छोटा भाई लेके आ रहा है पानी दोड़ते हुए यह बहुत जादा प्यासी है क्योंकि सुबा से ही लगी है अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज कमने बताईएगा और इन बहनों के लिए प्लीज कोई सविदान जल्दी से लागू कराईए क्योंकि यह सुबा से ही लगी है प्लीर इनके के लिए कुछ दया करिए काफी महरत कर रही है ये लोग स्कूल भी नहीं गए ये पानी लेके आए तो दोस्तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में बाई